हेलो रिवान, वेलकम टू पार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब इज्चू के स्टनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे केंडी फोर्स कैपसुल के बारे में तो हम सिखेंगे उसके basic use के बारे में कि कौन से अलग-अलग medical condition में ये capsules को prescribe किया जाता है साथ ही जानेंगे उसका dose क्या होते है, side effects वगरा क्या होते है फिर जानेंगे कि उसको pregnancy के दरण use किया जाए या नहीं किया जाता तो सीखते हैं डिटेल में ये video lecture के अंदर अक्सेस करिए study material test series and disease and medicines related video lectures उनके PDF and PPTs फार्मरोक्स के अब उपर तो अगर आप Android user है तो Android app डाउनलोड करें आईपन user app store से डाउनलोड करके ये medicine course जो है वो अक्सेस कर पाऊगे कि जिसके अंदर आप सीखेंगे medicines के basic use के बारे में उनके dose, side effect and warning and contraindications के बारे में तो अभी डाउनलोड करें एफ और special offer का खास आप benefit उठा सकते हैं कि अब भी आप समझो कि ये course purchase करते हैं तो affordable price के अंदर आपको मिल जाएगा वो भी एक साल तक तो study material test series and video lecture के लिए ये number पर आप contact कर सकते हैं कि जो pharma rocks का whatsapp helpline number भी है तो आप समझते है candy force capsules के बारे में तो candy force capsules जो है वो antifungal medication है कि जो बहुत सारे अलग-अलग fungal infections को treat करने के लिए use किया जाते है कि जो fungus के करन होने वाले fungal infection है तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि candy force जो है वो antifungal medications के category के अंदर आता है और ये जितने भी अलग-अलग fungal infections होते है उसके इलाज में ये medication जो है वो use की जाती है उसके manufactures के बारे में समझे तो mankind pharma जो है उसके manufacture है कि यहाँ पर आप देखो mankind का logo देख सकते हैं कि mankind pharma जो है इसके main manufacture है और उसके अंदर जो कोई medication है antifungal drug कौन से add किया गया है तो वो है itraconazole तो ये खास आपको याद रखना है कि candy force तो उसका brand name है कि यहाँ पर आप देखो candy force 100 और candy force 200 करके ये दो brand name है कि जो mankind pharmaceuticals ने दिये है बट उसके अंदर जो main salt composition है वो है itraconazole capsules और itraconazole जो है वो antifungal medication है तो इसके 2 strength available है 100 mg के strength में candy force 100 available है और दूसरा 200 mg strength के अंदर candy force 200 तो दो अलग-अलग variants अविलेबल है ये medication के तो mankind pharma के बारे में समझे तो ये Indian pharmaceutical company है और इसका जो headquarters है वो new Delhi के अंदर है और mankind जो है वो बहुत सारे अलग-अलग pharmaceutical doses forms बनाती है जैसे कि वो antibiotics बनाते है साथो साथ जो gastro-intestinal tract के लिए के लिए जो अलग-अलग disease and disorders होते हैं उनके लिए भी medications डिजाइन करती है cardiovascular system related problem, dermal मतलब कि हमारे skin related problem और erectile dye functions के लिए भी mankind के बहुत सारे medications और product जो है वो available है तो आगे समझते हैं ये medications के बारे में कि candy force 100 versus 200 में difference क्या है तो वो मैं आपका concept clear करवाता हो कि यहाँ पे आप जो देख रहे है candy force के capsules की जो 100 mg के strength में है जिसके करण उसको जो है वो brand name के अंदर नाम दिया गया है 100, 100 का मतलब होता है कि ये medic, इसके अंदर 100 mg जितना medication present है ये itraconazole का, उसी तरह से जो candy force 200 है उसके अंदर 200 mg जो है itraconazole जो है वो present है तो सिर्फ यही difference है और कोई difference नहीं है सिर्फ और सिर्फ डोस का difference है कि इसको लेने से आपको 100 mg जितना medications मिलता है जबकि ये जो है वो इसके अंदर रहता है 200 mg medication अब समझते हैं कि itraconazole क्या है तो यहाँ पे जो आप देख रहे है chemical structure तो यह जो है वो itraconazole का chemical structure है और यह powder जो है वो itraconazole medicine का यह powder है कि जो antifungal medication है और बहुत सारे fungal infection को treat करने के लिए use किया जाता है और उसके अंदर जो main basic ring structure होता है वो है azole ring structure present होती है तो azole ring containing यह antifungal medication जो है वो कहा जाता है और जो fungal के करन होने वाले infection as well as जो हम yeast infections कहते है उसको prevent भी करता है और साथ हो साथ उसके treatment के अंदर यह medication जो है वो prescribe की जाती है और बहुत सारे उसके अलग-अलग doses firm होते हैं कि यहाँ पे हम candy force के capsules के बारे में सिखेंगे बट itra-conosal medications के oral suspensions वावेगरा भी available होते हैं उसके topical creams वावेगरा भी market में available है और यह क्या करती है जो fungus की growth होती है उसको stop कर देता है कि जिससे आगे जाके fungal infection जो है वो cure हो जाता है और fungus infection में से आपको relief मिलता है तो अब हमें समझना कि कौन से अलग-अलग medical conditions में candy force के जो capsule से वो use किया जाते है तो candy force capsule जो है वो specially अलग-अलग जो fungal infections होते है उसमें भी आप देखो कि fungal infections आपके lungs के अंदर हुआ है कि जो आगे जाके आपके पूरी body में भी फैल सकता है तो उसके इलाज में भी ये medications जो ही वो use किया जाते है कि especially fungal infections जो हमारे lungs के अंदर मतलब कि हमारे फेफ़डों के अंदर जो fungal के करन जो infection होता है उसके इलाज में candy force के capsules prescribe किये जाते है फिर आप यहाँ पे देखो जो toenail कि हमारे जो पैर के जो fingers होते है उसमें जो nail है कि यहाँ पे ये वाला nail देखो आप और ये वाला तो यहाँ पे आप notice करोगे कि ये finger nail आपके है कि आपके हाथ के nail आप देखो नाकुन देखो या फि यहाँ पे जब यह fungal infection होता है और वो समझे कि topical creams लगाने से cure नहीं हो रहा तो उस वक्त ये candy force के जो capsule से वो patient को prescribe किये जाते हैं आगे समझे तो जो हमारे oral cavity के अंदर जो mouth के अंदर कि यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये diagram के अंदर कि ये वाला जो fungal infection है वो आपके oral cavity के अंदर है कि यहाँ पे ये mouth के अंदर आप देख सकते हैं उसी तरह से आगे जाके वो आपके थ्रॉट के अंदर भी आगे ये infection जो है वो फैलता है तो ऐसी condition को भी treat करने के लिए कि ये जो फिर आगे throat region से आगे आपके isophagus तक जो है ये infection आगे फैल सकता है तो ये infection को prevent करने के लिए आगे बढ़ने से और उसको ठीक करने के लिए भी candy force capsules यूज़ किये जाते हैं फिर जो oral candidiasis जो हम कहते हैं या फिर oropharyngeal candidiasis जो कहा जाता है कि oral cavity में भी और आपके pharynx के region में भी पहुचता है isophagus तक समझेगे ये पहुच जाता है infection तो उसको prevent करने के लिए उसको आगे बढ़ने से रोगने के लिए ये medication यूज़ की जाती है फिर अभी जो हमने बात किया था कि जो asparzillosis की जो condition होती है कि जिसके अंदर specially lunges के अंदर ये fungal infection जो है वो फैलता है कि यहाँ पे आप बाजू के diagram के अंदर खास notice करोगे तो आपको देखने को मिलगा कि यह यहाँ पे फेपडों के अंदर यहाँ पे यह देख सकते है कि जो asparzillus जो fungi आती है उसके करन ये जो fungal infection यहाँ पे देख सकते कि आप फेपडों के अंदर lungs के अंदर फैला हुआ है फिर blastomycosis की जो condition होती है कि यहाँ पे आप देखो इस तरह से यह जो fungal infection हुआ है कि आपके nose के resistance में आपको देखने को मिलते है तो इसको proper treat करने के लिए कि जिसको blastomycosis का जाता है कि blastomyces dermatitis जो spores होते है fungal के उसके करन यह infection फैलता है फिर cocidio domycosis जो है कि यहाँ पे यह जो condition यहाँ पे देख सकते है जो third diagram के अंदर है तो यह बिस एक fungal infection ही है तो उसके भी इलाज के लिए यह candy force के जो capsule से वो patient को prescribe किये जाते है आगे समझे उसके दूसरे medical use तो histoplasmosis की जो condition है कि इस तरह से जो आपके body के उपर fungal infections जो ऐसे दाने दाने जिससे देखने को मिलते है तो यह होने का reasons होता है histoplasma capsulatum करके जो food आती है fungus आती है उसका समझे कि आपको संकरा मन हुआ है तो उसके करण histoplasmosis के condition develop होती है तो यह disease के इलाज में भी candy force के capsules यूज किये जाते है फिर पेरा कोकाई डियो आइडो माइकोसिस की जो condition है कि जिसको PCM कहा जाता है कि यह वाली condition PCM कि यह आप यह जो देख रहे है इस तरह से जो fungal infection होता है तो यह भी पेरा कोकाई डियो आइडिस जो है उसके genus के करण होता है fungus के तो उसके इलाज में भी यह medication जो है वो काफी effective सा भीत होती है आप समझते हैं उसके dose and use के बारे में कि किस तरह से आप उसका proper dose use करें कि जिससे जो है वो proper treatment जो हो जाती है तो आप समझते हैं उसके dose के बारे में तो dose में आप समझो कि जो loading dose होता है loading dose मतलब कि जब treatment start होती है तो उसके first तीन दिन तक जो है therapy के patient जो है वो 200 mg जितनी medications लेता है orally three times a day मतलब कि 200 mg जितना आप लेते हैं दिन में तीन बार into three मतलब कि total 600 mg जितना medications आपके body के अंदर जाएगा और total जो है वो आप इसके 3 capsules जो हो खाएगे के समझे के 200 mg का है तो ये वाला candy force 200 mg की जो tablet आदी है वो patient जो है वो इस तरह से लेगा first three days तक आगे कि जो समझो आप loading dose के बाद जो maintenance dose होता है तो maintenance dose जो हो patient के conditions के उपर depend है कि once a day या फिर two times a day OD मतलब के once a day BD मतलब के दिन में दो बार तो 200 mg जो है वो patient दिन में एक ही बार लेगा या फिर condition और ज़्यादा खराब है तो दो बार भी दिन में वो ले सकते हैं उसके बाद तो पहले तीन दिन के बाद dose जो है उसका इस तरह से हो सकता है समझे कि 200 mg का यूज़ कर रहे है तो 101 हो सकता है या फिर 100 मतलब कि दिन में एक ही बार या फिर दिन में दो बार बट maintenance जो होता है पहले तीन दिन तक ये ये वाला रहेगा कि दिन में तीन बार जो है वो capsules भी market में available है कि जो खास कर patient BD मतलब कि दिन में दो बार लेते हैं इस तरह से कि 101 तो 100 mg दिन में दो बार लिया जाएगा कि जो उसका lower dose है कि समझे कि minor infection है तो उस वक्त ये 200 mg के capsules लेने के ज़रूत नहीं रहती 100 mg से भी जो है वो ठीक हो जाएगा बट ऐसा infection है कि काफी ज़्यादा फैल चुका है fungal infection तो उस वक्त इत्रा कोनाजोल के 200 mg के capsules यूस किये जाते हैं duration देखे थेरा पिके कि कि कितने माहिने तक patient ले सकता है तो at least 3 मन तक कि 3 माहिने तक इसकी treatment चलती है और जब तक laboratory test कराने के बाद उसका जो result completely negative ना आ जाए तब तक इसकी treatment जो है वो चलती रहती है और regularly जो है वो patient को diagnosis किया जाता है कि जिससे कोई side effects वगरा develop हो रहे हो तो दूसरी alternative जो resumes होते है वो उसको prefer कर सके तो जब तक complete cure ना हो जाए infection body में से और completely negative test ना जाए तब तक ये medications जो patient लेते हैं और maximum 3 माहिने तक जो है वो ये therapy चलती है इटराको नाजल की अब बात आती है कि pregnancy में ये candy force के capsules use किये जाते है या नहीं तो clinical study की जो बात करे तो उसमें ये medications जो है वो risk दिखाती है कि अगर आप pregnancy के दौरान use करते है but कुछ result रहसे है कि उसमें कोई risk दिखा गया या कुछ reason में नहीं देखा गया but FDA ने उसको category C label दिया गया है कि कुछ studies के अंदर जो है वो risk नहीं देखा गया not detected और कुछ cases के अंदर risk जो है वो देखने को मिला है तो इसको जो है वो category C के अंदर रखा है मतलब कि pregnancy के अंदर ये contraindications में आएगा कि avoid करनी चाहिए ये medication को pregnancy के दौरान कि जिससे कोई जो है वो आपको risk ना हो pregnancy के दौरान because जो safe दूसरे medication से antifungals के अंदर वो आप जो है वो prefer कर सकते या फिर topical medications जो है वो use की जा सकती है pregnancy के दौरान अब बात करें कि candy force किस तरह से काम करता है तो candy force क्या करता है कि जो fungal cell जो होते हैं उनको अपना cell membrane जो है बनाना होता है मैं आपको एकदम simple तरही के से समझाता हूँ कि यह आप देखो कि यह है आपका यह fungal cell कि यह पूरा जो आप cell देख रहे है तो उसके आसपास यह जो पूरी boundary है उसको हम कहते है cell membrane तो यह cell membrane बनाने के लिए किसी भी fungal को या फिर किसी भी fungal को जरूरत पढ़ती है ergosterol की तो ergosterol कैसे बनता है तो वो बनता है lanosterol में से तो lanosterol में से समझा कि आपको ergosterol बनाना है तो उस वक जरूरत पढ़ती है यह enzyme के जिसका नाम है lanosterol 14 alpha d methyles नाम का यह enzyme जह है उसका involvement होने से lanosterol में से squilline में से जब lanosterol बन जाता है और lanosterol में से आपको ergosterol बनाना है तो यह enzyme की ज़रूरत पढ़ती है तो हमारा जो medication candy 4 से वो क्या करेगा यह enzyme की जो activity है उसको completely कर देता है बंद तो अब condition यह होती है कि यह medication क्या करेगा lanosterol जो 14 alpha d methyles जो है उसकी activity को completely बंद कर देता है कि जिससे lanosterol में से आगे यह ergosterol जो है वो नहीं बन पाता ergosterol ना बने तो यह fungal cell का जो cell membrane है वो आगे जाके नहीं बनती जिसके करन यह fungal cell की क्या हो जाती है date हो जाती है completely यह cell जो है वो destroy हो जाता है तो इस तरह से आपका यह जो medication है candy force की जिसके अंदर itraconazol medication है वो अपना काम कर दे तो खास उसके effect रहती है यह lanosterol 14 alpha d methyles और यह enzyme को यह कर देता है inhibit उसकी effect को block करके अपनी जो है वो pharmacological action जो है वो देता है अब समझना जरूरी है यह capsules के side effect तो एक तो nausea हो सकता है और उसके साथ आपको vomiting जैसा हो सकता है कि कुछ लोग यह medications लेने के बाद nausea vomiting जैसा जो है वो fill करते कि जी मचलना उल्टी वगेरा हो जाना, abdominal pain भी कुछ लोगों को जो है notice किया गया है, rashes develop हो जाते है, headache जिसी condition develop होती है कुछ लोगों के अंदर की जिसको हम कहते है सरदर्ध हो जाना, फिर कुछ cases के अंदर जो है वो diarrhea की जो condition है वो develop हो सकती है, weakness आ जा सकती है कि सरदर्ध तो हो ही आपको बड़ साथ में आपके body के अंदर weakness वागेरा जो है वो देखने मिल तो यह है उसके common side effect कि जो normal side effect कही सकते हैं कि इसके कोई ऐसे harmful effect body पे नहीं होती, but आगे जो है उसके कुछ serious side effect है, वो समझना जरूरी है तो यह medications जब आप use करते हैं तो उस वक regularly liver का diagnosis करवाना जरूरी है, because यह medications लंबे समय तक use करने से और जो है वो liver related problems जो हो सकते हैं तो खास समझो कि यह medications के treatment चल रही है तो regularly जो है वो आप खास कर liver के जो test जो कराने चाहिए, liver का diagnosis कराना चाहिए कि liver related कोई problem आपको ना हो और कुछ भी ऐसा लग रहा है तो तुरंत यह medication को लेना बंद कर देना चाहिए और दूसरे antifungals try करनी चाहिए, फिर अगर आपका liver already खराब है, liver failure है तो भी उसको use नहीं करनी चाहिए, फिर heart failure के problems है किसी को तो भी यह medications use नहीं करनी चाहिए because heart के उपर उसकी आसर हो सकती है और ज़दा या फिर medication को use नहीं करनी चाहिए, कि कुछ cases के अंदर यह से serious side effects जो है वो देखने को मिलते है candy force के कारण contraindications हम देखे तो अगर आपको नीचे वाली conditions है तो यह medications को use ना करे, do not take तो पहला condition है कि painful condition कि जिसको हम कहते है peripheral neuropathy, कि neurons related जो painful conditions कि जो आपके legs और आपके arms, मतलब कि आपके हाथ और पेर के आई जो neurons होती है वहाँ पे painful condition जो produce होती है, ऐसी condition कि आप patient है peripheral neuropathy के तो use ना करे, hearing loss का आपको problem में कि आपको already कम सुनाई देता है, तो यह medication use ना करे फिर आपको जो blood है blood का जो supply है वो heart के अंदर कम हो रहा है और वो भी oxygen वाले blood का कि low supply of oxygen reach blood कि जो आपके heart को oxygen वाला blood मिलता है उसका supply कम है तो ऐसे condition वाले patient को use ना करना चाहिए, फिर आपके heart के wall related diseases है तो भी use ना करे, फिर chronic heart failure के जो patients होते है वो भी यह medication को use ना करे और conditions जैसे कि abscesses हुए है आपके stomach acid related तो भी यह medication को use नहीं करनी चाहिए, फिर जब भी यह candy force के medications use केरते हैं तो उसके साथ जो है वो antacid medications जो है वो prescribe किये जाते है जैसे कि H2 blockers भी उसके साथ दिये जाते हैं या फिर proton pump inhibitors जो है उसके साथ combination में use किये जाते हैं कि जिससे कोई acidity related problems ना हो patient को तो यह था हमारा special video lecture about the candy force अब समझते हैं उसके कुछ warnings तो itraconazole जो है वो क्या कर सकता है कि आपके stomach के अंदर decrease करवा सकता है stomach acid को तो यह खास जयान रखे कि itraconazole में decrease your stomach acid and itraconazole में decrease your kidney function kidney के जो function से वो करवा सकता है या फिर stomach acid तो कुछ cases के अंदर stomach acid जो है वो reduce करवा देता है कुछ cases में stomach acid बढ़ भी जाता है कि जिससे abscess जिसे problem हो जाती है फिर kidney के जो function है उसको decrease करवाता है visible water retention कि जैसे problem करा सकता है itraconazole फिर abnormal liver function test जो है वो हो सकती है कि अगर आपको liver problem है और समझे कि liver function टेस्ट करवाते है तो वो abnormal आ सकता है chronic obstructive pulmonary disease के लिए भी ये medication responsible बनती है और medicines related courses के लिए जरूर से download करे है जहाँ पे जिससे यहाँ पे हमने candy foods के बारे में सीखे ऐसे बहुत सारे bad effects होते है वर्निंग्स क्या होते है तो ये आप सीख पाऊंगे affordable price के अंदर farmer rocks के आप उपर कि जो medicines की जान करें आपको मेरे लिगी काफी सरयल भासा में तो this is an medicines related course को access करें farmer rocks के आप उपर affordable price में कि download करें आप farmer rocks android application on google play apple iphone या अपन app store लिंक आपको description box में मिल जाएंगे या फिर ये नंबर पर whatsapp करके भी आप course जो है वो join कर सकते है तो link आपको हमने description box में दे दी है या फिर आप whatsapp कर सकते है तो जरूर से download करें आप farmer rocks android user android app download कर सकते है google play store पर से iphone user app store से download करे link जो है वो description box में मिल जाएगी good luck and all the best